सच में आउटस्टैंडिंग आउटस्टैंडिंग जगह है भाई ये तो। जिस तरह कहते हैं ना पैरेलल यूनिवर्स, ये कोई पैरेलल लद्दाख है।
आगे रखोगी क्योंकि ट्रक आ रहे हैं।
हाँ, कि जन्नत लद्दाख है ये जगह। अगर आपने लद्दाख में ये रीजन नहीं देखा तो मैं कहता हूँ आपने कुछ नहीं देखा। अगर आपके पास टाइम है तो थोड़ी देर नदी के किनारे बैठ के कुछ क्वालिटी टाइम भी स्पेंड कर सकते हैं। यहाँ पे जो आपकी चेक पोस्ट है वहाँ पे आपको परमिट दिखाना पड़ता है, तो परमिट आप ऑनलाइन ज़रूर लेके आइएगा, अदरवाइज़ आप हनले या इस तरफ चूशुल की तरफ नहीं जा पाएंगे। और ये है उपशी के अंदर डाइवर्जन। लेफ़्ट जो है वो जा रहा है मनाली, और सॉरी राइट जा रहा है मनाली, लेफ़्ट जा रहा है न्योमा एंड हनले। और जो चेक पोस्ट थी इसके ऊपर 3 घंटे बताए उन्होंने कि 3 घंटे में आप पहुंच जाएंगे न्योमा। आप किसी भी व्हीकल पे आ सकते हैं, आपको ऐसा ही लगेगा जिस तरह आप जो हमारे प्लेन्स के नेशनल हाईवे है उनके ऊपर ड्राइव कर रहे हो। और साथ में बहती है रिवर, I think नाम है इंडस रिवर। बहुत अच्छा लगता है। बीच बीच में छोटे छोटे गांव आते हैं जैसे आप सामने देख पा रहे हैं। और थोड़ा सा लोनली ज़रूर है, बहुत सारे टूरिस्ट नहीं जाते इस जगह पे, तो आपको एक अच्छा सा फील होगा कुल मिला के जब यहाँ पे आप ड्राइव करेंगे तो। जगह आ गया जी लिखचे। What a beautiful view. देखिए कितनी मेहनत करी होगी, किस तरह से पहाड़ के ऊपर बनाया होगा भाई, मेहनत है, बहुत मेहनत है। और खूबसूरत देखो कितना है, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। नेचर की साउंड और व्यूज़ बहुत अच्छे आ रहे थे तो मैंने सोचा रुक के आपको दिखाता हूँ। एक बार आप नेचर की साउंड सुनिए। यहाँ पे आपकी वो नहीं है मिट्टी, और पत्थर वाले हैं ये छोटे छोटे टुकड़े। इसके अंदर ये देखिए किस तरह से नेचर ने यहाँ पे भी प्लांट ग्रो कर दिया है। मदर नेचर मदर नेचर है भाई। फ्लावरिंग देखिए इसकी, खूबसूरत है, खूबसूरत। क्लोज व्यू दिखा देते हैं आपको, है ना ब्यूटीफुल। और एक देखिए इस तरह का प्लांट है। सामने है ब्रिज जो जाता है किसी गांव को, टारचिड। और ये है जी यहाँ के पहाड़ों के स्ट्रक्चर बहुत अलग हैं। लेह रीजन में ये सबसे अलग स्ट्रक्चर हैं पहाड़ के। नेचुरली कैसा स्ट्रक्चर बना हुआ है, कमाल है भाई।
व्यू है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है भाई। नदी के साथ माउंटेन्स का बहुत अच्छा व्यू आता है। राइट में बह रही है नदी और सामने है ऊंचे ऊंचे माउंटेन। क्या जगह है, कितनी ब्यूटीफुल है ये भैया। ये देखिए गांव में जाने का रास्ता, लकड़ी का ब्रिज है, पता नहीं ऐसा लग रहा है कि कितनी सदियों पुराना होगा, आज भी यही यूज़ हो रहा है क्योंकि इधर है नदी, इसके ऊपर बनाया हुआ है। और ऊपर गांव देखिए, एक दो घर दिखाई दे रहे हैं। कमाल जगह है भाई, कमाल। घर देखना है इस गांव का, मैं आपको एक घर दिखा रहा हूँ। पहाड़ के बिल्कुल बेस के अंदर मकान की छत को जो पहाड़ की ऊपर की छत है वो कवर कर रही है। कितने रिमोट एरिया के अंदर रह रहे हैं लोग। बारिश और स्नोफॉल पीछा ही नहीं छोड़ रहे हमारा। अभी आने वाला है क्यारी, कोई गांव होगा छोटा, और बारिश शुरू हो गई है। रोड कंडीशन औसम है, औसम। अभी तक कोई इशू नहीं है, आधा परसेंट भी। Look at the beautiful colours of the mountain. Red colour दिखाई दे रहा है और काफ़ी सारी शेड दिखाई दे रही है, बहुत सुंदर नज़ारा दिख रहा है। तो ये है जी जगह चुमाथंग। हम पिछली अपने लद्दाख राइड के दौरान रुके थे यहाँ पे। बहुत अच्छी फैसिलिटी है, सही कंफर्टेबल स्टे रहा था। न्योमा रह गया यहाँ से जी 30 किलोमीटर और रोड कंडीशन कुछ ऐसी हो गई है। हालांकि ख़राब नहीं कह सकते इसको, बट वो है रेगुलर बम्प्स टाइप में है ये। This place is naturally different place. आप यहाँ पे कैंपिंग कर सकते हैं, साइट सीन कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो थोड़ी देर नदी के किनारे बैठ के कुछ क्वालिटी टाइम भी स्पेंड कर सकते हैं।
तो ये है जी माहे ब्रिज। अगर आपने सो मुरारी जाना है तो इधर से जाएंगे। हम लास्ट ईयर गए थे माहे ब्रिज से सो मुरारी, और हमें इशारा किया जा रहा है कि एंट्री करा दीजिए।
क्या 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 इशारा किया?
क्या जी एंट्री जी, एंट्री परमिट। बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू आप देख रहे हैं साथ में रिवर का। यहाँ पे जो आपकी चेक पोस्ट है वहाँ पे आपको परमिट दिखाना पड़ता है। ये फर्स्ट जगह है जहाँ पे हमने परमिट दिखाया है, अदरवाइज़ कहीं भी परमिट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको सिर्फ एंट्री करानी पड़ती है, अपनी गाड़ी का नंबर, अपना मोबाइल नंबर, ये सब कुछ। बट ये फर्स्ट पॉइंट है जहाँ पे हमें परमिट दिखाने की ज़रूरत पड़ी है। तो परमिट आप ऑनलाइन ज़रूर लेके आइएगा, अदरवाइज़ आप हनले या इस तरफ चूशुल की तरफ नहीं जा पाएंगे। एक और ब्यूटीफुल प्लेस दिखाई दिया, शॉट ले लिया, पसंद आया होगा आपको। चलते हैं, कंटिन्यू करते हैं जर्नी। यहाँ पे बोर्ड लगा रहा है जी चुशुल, जो अपने लेफ़्ट में जा रही है, और लोमा राइट में, तो हमें राइट में जाना है। सच में आउटस्टैंडिंग आउटस्टैंडिंग जगह है भाई ये तो। जिस तरह कहते हैं ना पैरेलल यूनिवर्स, ये कोई पैरेलल लद्दाख है।
आगे रखो तो ट्रक आ रहा है।
हाँ, जन्नत की तरह नज़ारा दिखाई दे रहा है। मैंने अब तक लद्दाख में अगर लैंडस्केप की बात करूं तो इससे ब्यूटीफुल नज़ारा अब तक नहीं देखा है। शायद आप वीडियो देख के अंदाज़ा लगा पाएँ। क्लाउड्स लगा लीजिए, माउंटेन के ऊपर शेड लगा लीजिए, माउंटेन की खुद की शेड लगा लीजिए, आसपास का पूरा होल व्यू का अगर मैं बात करूं तो अब तक का सबसे ब्यूटीफुल नज़ारा ये हमारे इस लद्दाख टूर का।
अभी बोर्ड आया था जी, लिखा हुआ था welcome to Nyoma. तो हम हैं न्योमा में। खाली न्योमा कहना उचित नहीं है, हम हैं beautiful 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 and awesome Nyoma में। This is tank crossing number 1। ये जो टाइल आप देख रहे हैं सड़क को जो बाइफर्केट कर रही है, यहाँ से टैंक गुजरने का रास्ता है। बस मैं आपको ये कह सकता हूँ कि जन्नत लद्दाख है ये जगह। अगर आपने लद्दाख में ये रीजन नहीं देखा तो मैं कहता हूँ आपने कुछ नहीं देखा। बहुत टाइम पहले तो खैर ये रिस्ट्रिक्टेड एरिया था, परमिशन नहीं थी टूरिस्ट को, पर काफ़ी समय से टूरिस्ट आ सकते हैं ऑन परमिट बेसिस। क्या कहेंगे इस व्यू को? अभी तो मैं आपको दिखा रहा हूँ वाइड एंगल से, और अभी आपको दिखाऊंगा जूम से, आप खुद देखिएगा। तो जी सामने आपको जो गांव दिखाई दे रहा है लेफ़्ट हैंड साइड में, मेरे लिहाज से ये न्योमा होना चाहिए। मैं पहली बार यहाँ पे आया हूँ, मुझे ज़्यादा नहीं पता, बट बोर्ड के हिसाब से ये न्योमा ही होना चाहिए। एक बोर्ड आ रहा है, रुकिए रुकिए रुकिए, ये है जी, हाँ जी, एस एस एस, ये है जी न्योमा। मुझे किसी ने कहा था बहुत खूबसूरत गांव है। अब अभी हम थोड़ी सी कन्फ्यूज़न में हैं, न्योमा या हनले।
In 5